नमस्कार, प्रणाम। स्वागत है आपका youth agriculture के इस नए एपिसोड में। आज हम चलते हैं एक लीची के बगान में और दिखाते हैं आपको कि कैसे अब चाइना लीची के लिए सिर्फ मुजफ्फरपुर ही सहारा नहीं रह गया है, बल्कि उसके अलावा bihar में अन्य जगहों पर भी लीची की भरपूर मात्रा में खेती होती है और किसान उसका लाभ भरपूर मात्रा में उठाते हैं, उससे अच्छा इनकम कमाते हैं। और ये भी दिखाते हैं कि शाही और चाइना लीची की पहचान आप कैसे कर सकते हैं। अगर आपको नर्सरी लगानी है तो उसमें आप शाही और चाइना लीची को कैसे पहचानेंगे पत्तों के माध्यम से, और अगर आपको फल खरीदना है तो फल से आप शाही और चाइना लीची को कैसे पहचानेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें और नए-नए वीडियो को शेयर करना कभी ना भूलें। हम लोग एक लीची के बगान में हैं और शाही लीची का दौर ख़त्म हो चुका है और अभी चाइना लीची जो मुजफ्फरपुर की फेमस लीचियाँ हैं उसका दौर अभी स्टार्ट हुआ है। और ये पहले आमतौर पे इस लीची के लिए हम लोग को इंतज़ार करना पड़ता था कि ये मुजफ्फरपुर से मंडियों में आएगी, लेकिन अब धीरे-धीरे किसान जागरूक हुआ है और इसकी खेती काफ़ी मात्रा में bihar के अन्य ज़िलों में भी की जाती है। सिवान, गोपालगंज, बेतिया, मोतिहारी के साथ-साथ अन्य जगहों पे भी इसकी खेती धीरे-धीरे की जाने लगी है। और इसमें अगर आपके पास इस वीडियो बनाने का एक ही मोटिव है, एक ही मकसद है कि अगर आपके पास कोई खाली पड़ा ज़मीन हो तो वहाँ पे आप इसकी खेती कर सकते हैं और ये किसान के लिए काफ़ी अच्छा फ़ायदे का, अ, सौदा रहता है। साथ में इसके वजह से अन्य लोगों को भी रोज़गार मिलती है। और जो हमारी सबसे बड़ी बात है कि आम से भी ज़्यादा टेस्टी लगता है लीची, और ख़ास करके ये जो चाइना लीची है, ये लीची की प्रजातियों में काफ़ी सबसे उच्च किस्म में इसको गिना जाता है और इसका साइज़, उम, जो है वो अन्य लीचियों की अपेक्षा ज़्यादा बड़ा होता है। इसके बीज काफ़ी छोटे होते हैं। इसको पहचानने का यही तरीका है। हल्का ये स्ट्रॉबेरी, स्ट्रॉबेरी जैसा ये दिखता है, पकने के बाद बिल्कुल स्ट्रॉबेरी जैसा ये रेड हो जाता है। और अभी जिस फुलवारी में हम लोग हैं, कितना पेड़ है जी इसमें? बारह, बारह पेड़ इसमें है। और इन लोगों ने इसको कितना में ख़रीदा गया है इसको? तैंतालीस हज़ार। तैंतालीस हज़ार में इन लोगों ने ख़रीदा है। तो हालांकि इस बगीचे का ध्यान कुछ कम रखा गया है, तो इसको तैंतालीस हज़ार रुपये में इन्होंने ख़रीदा है। और इसके पश्चात ये लोग इसको ले जा कर के इसको अन्य मंडियों में, अलग-अलग मार्केट में इसको सेल करेंगे, बेचेंगे। बेचने के पश्चात ये लोग, ये लोग भी इससे कुछ मुनाफा कमाएंगे। तो इस तरह से आप ये लगभग एक पाँच कट्ठा का प्लॉट है, पाँच से छः कट्ठा इसकी दूरी है और इसमें बारह से चौदह पेड़ आराम से आ गए हैं और इसकी उपज भी काफ़ी अच्छी हुई है, काफ़ी अच्छे लीची भी आए हुए हैं।
एक बात का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि लीची का पेड़ जब भी लगाएँ तो उसको पंद्रह बाई पंद्रह की दूरी पे लगाएँ, पंद्रह फीट लंबाई और मतलब एक से दूसरे पेड़ की जो दूरी हो वो पंद्रह फीट होनी चाहिए।
और साथ में आपको एक और बात बता दें कि शाही और जो चाइना लीची होती है, उसको अगर आप पत्तों के माध्यम से पहचानना चाहते हो, जब आप उसको नर्सरी से ख़रीदने जाते हैं तो आम तौर पे ये समस्या होती है, नर्सरी वाले ये बोलते हैं कि यही चाइना है और चाइना के रूप में आपको शाही लीची का पौधा दे देते हैं। तो जब किसान नर्सरी में जाता है तो उसको ये पहचानने में दिक्कत आती है कि कौन सा चाइना है और कौन सा शाही है। तो आप इस पत्ते के माध्यम से वहाँ पे पहचान सकते हैं कि शाही और चाइना लीची में क्या अंतर है। जैसे कि इसका जो ऊपरी भाग होता है वो उठा हुआ होता है, लेकिन अगर आप शाही लीची का पेड़ खरीदने जाएंगे तो उसका जो ऊपरी भाग होगा वो नीचे की तरफ धंसा हुआ होगा, कुछ इस तरह से, इस तरह से उसके पत्ते होते हैं। तो ऐसे आप पहचान सकते हैं कि कौन सी लीची शाही है और कौन सा चाइना है।
ज़्यादातर किसान जो लीची के बारे में जानकारी रखते हैं तो वो चाइना लीची लगाना पसंद करते हैं, क्योंकि जो चाइना का रेट होता है वो मार्केट में अन्य लीचियों के अपेक्षा ज़्यादा होता है। वो इसलिए क्योंकि जब चाइना पक के तैयार होता है तब तक अन्य जो बाकी लीचियों के नस्लें हैं, जैसे कि शाही हो गया, वह अन्य नस्लें हो गई। आमतौर पे हमारे मार्केट में मुख्य रूप से शाही और चाइना काफ़ी फेमस है, लेकिन चाइना जो है वो सबसे बाद में पकता है, इसलिए उसका रेट अन्य लीचियों से ज़्यादा होता है, क्योंकि उस टाइम तक मार्केट में काफ़ी कम लीचियाँ बचती है या ना के बराबर रहती है और इसका टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है, दूसरे लीचियों के अपेक्षा ये ज़्यादा मीठी होती है। तो इसलिए ग्राहक भी चाइना लीची का इंतज़ार हमेशा करता है और किसान को चाइना लीची ज़्यादा मुनाफा दे जाती है।
और इस तरह से आप लीची के माध्यम से भी आप अपने खेतों से जो कि जिसमें आप जुताई बुआई नहीं करते हैं, उस खेतों से आप अच्छा इनकम कमा सकते हैं और काफ़ी बेहतर है पर्यावरण के लिए भी ये ग्रीननेस ज़रूरी है, हमारे वातावरण को भी ये काफ़ी फ़ायदा पहुंचाता है।